आज मैं लाई हूँ आपके लिए महाशिवरात्रि स्पेशल, होली स्पेशल, जो सबसे ज़्यादा बनाई जाने वाली चीज़ है वो है thandai. यहाँ पे मैं लाई हूँ आपके लिए thandai बनाने का पाउडर, जिसे आप 6 महीने तक भी स्टोर करके रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और इसे बन जाएगी आपकी मनपसंद फ्लेवर की thandai. आने वाले वीडियो में मैं आपको thandai बनाकर भी बताऊंगी दो फ्लेवर की, तो वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए देखते हैं thandai बनाने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए। यहाँ पर मैंने ले लिया है थोड़ी सी काली मिर्च। काली मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार ज़्यादा या कम ऐड कर सकते हो, पर काली मिर्च ज़रूर ऐड कीजिए, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है thandai का। यहाँ पे ले लिए मैंने मगज़ के बीज। मैंने यहाँ पे सारे ही क्वांटिटी तीन तीन चम्मच मैंने ले ली है। काली मिर्च यहाँ पे आप अपने क्वांटिटी के अनुसार ऐड कर सकते हो। और इलायची यहाँ पे मैंने ले ली है पाँच। ये है बादाम, आप चाहे तो छोटे वाले बादाम या बड़े बादाम, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो ले सकते हो। काजू यहाँ पे मैंने ले लिए हैं। और यहाँ पे मैंने ले लिया है खसखस, जो पोपी शीट कहा जाता है, वो भी मैंने ले लिया है तीन चम्मच। और यहाँ पे मैंने ले लिया है चिरोली या चिरौंजी, जो भी आप कहते हो, वो भी मैंने ले लिया है तीन चम्मच। सारी ही क्वांटिटी मैंने ली है तीन तीन चम्मच। और यहाँ पे काली मिर्च मैंने लिया है दस से बारह और इलायची ले ली है मैंने पाँच। मैंने thandai के ऊपर और एक वीडियो बना रखा है मैंने लास्ट ईयर, आप उन्हें भी देख सकते हो। वो मैंने डायरेक्ट पीस के उसे भिगो के मैंने बनाया है। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ पाउडर, जिसे आप छः महीने तक रख के भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे जो मैं thandai पाउडर बना रही हूँ वो छः महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। उसके लिए हमें करना होगा थोड़ा-थोड़ा इन्हें सेक लेना है। सबसे पहले मैं बादाम और यहाँ पे काजू और थोड़े से पिस्ते को अच्छी तरह से सेक लेती हूँ। सिर्फ यहाँ पे दो से तीन मिनट ही आपको सेकना है, बिल्कुल भी ऑयल वगैरह का यूज़ नहीं करना है, जिससे कि इनकी नमी चली जाए उतना ही आपको इन्हें सेकना है। तो चलिए इन्हें मैं सेक लेती हूँ। तो मेरी लास्ट ईयर की वीडियो भी आप देख सकते हो thandai की, बहुत ही ज़्यादा इंस्टेंट बनने वाली thandai है। तो दोनों भी आप ट्राई कर सकते हो इस महाशिवरात्रि और इस होली को। तो चलिए यहाँ पे अच्छी तरीके से ये रोस्ट हो चुके हैं, तो इन्हें मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। इनका कलर बिल्कुल भी हमें ब्राउन वगैरह नहीं करना है, सिर्फ हमें इन्हें थोड़ा सा सौते करना है, जैसे कि इनका जो नमी होती है इनकी चली जाए। और चलिए यहाँ पे मैं मेलन शीट और यहाँ पे चिरोली को भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेती हूँ। इन्हें भी आपको ऐसे ही रोस्ट कर लेना है। और रोस्ट करने के बाद इन्हें पूरी तरीके से ठंडे होने के बाद ही आपको ग्राइंडिंग जार में डालना है। तो चलिए फ्रेंड, इन्हें भी मैं रोस्ट कर लेती हूँ।
आप मेरे चैनल पे और भी वीडियोस देख सकते हो, बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आपको मिलेगी, रेसिपी मिलेगी, तो उन्हें भी आप ज़रूर चेकआउट कीजिए। तो चलिए यहाँ पे मैं पॉपी सीड को भी थोड़ा सा, इसे आपको गैस की फ्लेम बंद करने के बाद इसे थोड़ा सा भूनना है, नहीं तो क्या होगा ये जल जाएगा। इसका कलर हमें बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। ये देखिए फ्रेंड, इतना ही आपको इसे भूनना है, कलर बिल्कुल चेंज ना हो, थोड़ा सा ये रोस्ट भी हो जाए। ये देखिए हो चुका है, इतना ही आपको इन्हें भूनना है। सारे ही इंग्रेडिएंट्स मैंने एक जगह इकट्ठे कर लिए हैं। उसमें मैं ऐड कर दूंगी काली मिर्ची और यहाँ पे 5 इलायची, और इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़े से केसर के धागे। इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा हमारी thandai में। अगर आपके पास ना हो तो आप स्किप कर सकते हो। तो चलिए इन्हें हम ग्राइंड कर लेते हैं। इसको अच्छी तरीके से हमें पाउडर बना लेना है। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी आधा चम्मच से भी थोड़ा कम दालचीनी पाउडर, और यहाँ पे जायफल को आपको थोड़ा सा ग्रेट करके ऐड करना है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा हमारी thandai को। ये देखिए फ्रेंड, जायफल को मैं ऐसे ग्रेट करके ऐड करूँगी। इसे आपको थोड़ा ही ऐड करना है, इससे फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो चलिए यहाँ पे मैं ऐड कर लेती हूँ। जायफल आसानी से आपको मिल जाएगा ग्रोसरी शॉप में। आप अपने टेस्ट के अनुसार यहाँ पे शुगर ऐड कर सकते हो, ज़्यादा या कम। आप चाहे तो यहाँ पे बुरा चीनी भी यूज़ कर सकते हो। मैं अपने टेस्ट के अनुसार यहाँ पर शुगर ऐड कर रही हूँ। तो चलिए इन्हें हम ग्राइंड कर लेते हैं। आप इन्हें थोड़ा सा कोर्स भी रख सकते हो, बिल्कुल फाइन भी आप बना सकते हो। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कोर्स रखा है, ज़्यादा बिल्कुल भी पाउडर मैंने नहीं किया है। इससे भी बहुत अच्छा टेक्सचर आता है हमारी thandai का। ये देखिए फिर ऐसे ही आपको पीस लेना है और इसे आप एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हो। 6 महीने तक भी बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। इसमें आप ये बात का ध्यान रखना होगा, बिल्कुल भी गीला स्पून आप यूज़ ना कीजिए। जो नेक्स्ट रेसिपी आने वाली है मेरी thandai के ऊपर आने वाली है, इससे मैं बनाऊंगी 2 फ्लेवर, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाली है रेसिपी। शिवरात्रि पर आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, होली पर इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत अच्छा पौष्टिक तो होती ही है thandai और टेस्ट में तो लाजवाब होती है। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे ऐसे ही अगले वीडियो में। प्लीज़ अगर मेरी वीडियोज़ आपको अच्छी लगती हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही अगली वीडियो में। बाय।